रोजाना मंडी भाव के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी ज़रू दबाएं वीडियो को जल्दी देखने के लिए आप वीडियो की स्पीट बढ़ा सकते हैं जिससे आपको वही जानकरी कम समय में मिल जाएगी इसके अलावा वीडियो को बहतर समझने के लिए आप वीडियो की सुरुवात में सब टाइटल आउन कर सकते हैं जिससे आपको रेट समझने में बहतर जानकरी मिलेगी बाबा बंसी वाला सिवा समीती की तरफ से आज मंडी में ठंडे मीठे पानी की छबेल लगाए गई सभी किसान व्यापारी और आर्टि भाईयो को राम राम भाईयो आज दिन है रविवार और तारिक दो जून दो हजार चोबिस आज मंडी में फल सब्जियो की आवक बिक्री और मंडी का महल कैसा रहा पूरी जानकरी आपके साथ साजा करेंगे और अपना अनभाव भी बताएंगे 9-10 मिनट की वीडियो में आपको मंडी के महल कि देंगे विस्तार से जानकरी यह वीडियो हमारी मंडी रिपोर्ट की वीडियो का दूसरा भाग है इससे अलग हमारी मंडी रिपोर्ट की वीडियो का पहला भाग है जिसमें आलू प्याज के बाजार भाव का महल आपके साथ आज साजा करेंगे आप से सिर्फ एक अनुरोद है वीडियो को अन तक पूरा जरूर देखें और लाइक शेयर कमेंट में से एक तो जरूर करें क्योंकि बड़ी महनत और प्यार से वीडियो बनाते हैं हमारी महनत की सफलताई सी में हैं आप वीडियो को पूरा देखें आईए जानते हैं फलो के भाव जोकी इस परकार से रहे हैं नारियल पानी 20-20 पैकिंग 1100 रुपे से लेकर 1200 रुपे रहा है अनानास का बाजार 45 रुपे से 48 रुपे किलो मौसमी 3 नमबर 4 नमबर 750 रुपे से लेकर 950 रुपे कटा रहा है एक कट्टे में 20 किलो मौसमी होती है केला क्रेट 10-12 दरजन 350 रुपे से लेकर क्वाल्टी के इसाब से बड़ी अमाल 500 रुपे क्रेट रहा है सेब में इस क्वाल्टी का माल 1000-1050 रुपे डबा एक डबे में 10 किलो सेब होती है आम सफेदा 60-65 रुपे छोटा साइज और बड़ा साइज 70-65 रुपे किलो का भाव रहा है आम दसहरी 45-50 रुपे पपीते का बाजार 30-40 रुपे किलो कच्चा बादाम 170-180 रुपे डबा रहा है एक डबे में 1 किलो बादाम होती है तर्भूज का बाजार 5 रुपे से लेकर 10 रुपे किलो तक चला है और तर्भूज धारी वाला 5 रुपे से 8 रुपे किलो रहा जन्नत तर्भूज 12 रुपे से 14 रुपे किलो बड़िया माल रहा है खर्भूजा 12 रुपे से लेकर 15 रुपे किलो का बाजार चला है खर्बुजी की आवक अच्छी चली रही है गॉल्डन गिलोरी आठ रुपे से लेकर 12 रुपे किलो का बाजार रहा लीची का बाजार आज 120 रुपे से बढ़िया माल 140 रुपे किलो तक बिके है सब्जियो के बाजार भाव की जानकारी लेंगे आज आर्थी भाई सिरी अमन दीप सिंग जी से पिस्तारा ठरा जानकार जी ज तो पिडा पना है अंजी है रही है सब्सक्राइब कर दो तो इतने जड़ा लाल होरा है प्रशान फटफार थाड़ी जाने तेर्टी रही है सब्सक्राइबें दिंड़ी टिर्फराइब वायर मेरे भॉनिटी इश्टी एटेस्ट रह जाए दिर्फिराइब वाली स्गेफिरी अठीनियो किया है पैकिंग फार जी मोटी जी बाकि पक्ची तीस प्रिंड़ी एक पेजित बाकि तीस बिग्दिन धार जी शर अर बावज पावी चलाएं ऑतलि तुरमेंगी पत्षी से तीसट थीर्य canยजिया नूं तरी क्लिणेधड हो 맛있कि च्छिंग्रा मर्शाल नोरी कुषा है यह दो थोर्य कि फ़ीप और सिलहेगें है बाइर बहुत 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 दन्यवाद बाओजी आखषणे के बाइसिर जानकर शाम है कि नाम नमबर फर्म का नाम है अन्या सब्जियों के भाव इस परकार से रहे माटर 35 रुपे से लेकर 40 रुपे किलो बढ़िया माज रहा है टमाटर हाइब्रेड वाला 150 रुपे से 200 रुपे क्रेट सिमला मिर्च में कल के मुकाबले आज अच्छी तेजी रही है यह तेजी एक दिन की है या ज्यादा दिन की यह तो कल पता चलेगा बंद गोबी का बाजार आठ से दस रुपे किलो धनिया पचास रुपे से साथ रुपे किलो पालक का बाजार पंदरा से ठारा रुपे किलो पोधिना बीस रुपे से पत्चीस रुपे किलो क्रेले का बाजार 10-14 रुपे किलो रहा हरा पेठा 4 रुपे से 7 रुपे किलो का भाव रहा निम्बू भाईयो इस क्वाल्टी का माल 50 रुपे से 6 रुपे किलो रहा है खीरा आठ रुपे से बारा रुपे किलो रहा है हाइब्रेट वाला और खीरा पोली 20 रुपे से 22 रुपे किलो का बाजार चला घीया का बाजार आज 10 रुपे से लेकर 15 रुपे किलो के बीच रहा बैंगन ठारा से 20 रुपे इस क्वाल्टी का माल मूली भाईयो 18-22 रुपे किलो भी किया है कंकडी का बाजार 12-16 रुपे किलो तक रहा है कच्चा आम भी मंडी में सुरू हो चुका है जिसका बाजार 10 रुपे से लेकर 15 रुपे किलो आज चला है किसान भाईयों आपके सयोग से अब तक एग्रीमंडी टीम ने चंदन की खेती, टमाटर की खेती, स्वीट कौन की खेती, अमरूद की खेती इसके अलावा भी कई किसान भाईयों से उनकी फसल के बारे में जानकारी इकठा की है जिसको एग्री मंडी टीम वीडियो के मार्जन से आपके लिए समय समय पर लेकर आती रही है अगर आपने यह सभी वीडियो या फिर इन में से कोई भी वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो आप ये वीडियो एक बार जरू देखे इसके अलावा कोई भी किसान भाई अपनी खेती और फसल से जुड़ा अनुवव साजा करना चाहता है तो एग्री मंडी ये नंबर पर संपर्क करें एग्री मंडी टीम आपके पास आएगी और आपकी खेती से जुड़ी जानकारी कवर करें कुछ माल मंडी में परचून भाव में बिकता है जिसका कारण उसकी कम लागत या ज्यादा भाव का होन होता है उनके भाव इस परकार से हैं परचून भाव में बिकी है आज मंडी में माल की आवक तो अच्छी रही लेकिन गरह की कुछ कम देखने को मिली खेरे की आवक कुछ कुछ कम होती नजर आ रही है टमाटर का बाजार नीचे है धनिये में तेजी है सिमला मिर्च के अच्छे मालों में तेजी रही भाईयो यह था आज करनाल मंडी में फल सब्जियो का बाजार भाव वीडियो भाग दो इस वीडियो से जुड़ा अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं आलू प्याज के बाजार भाव के लिए आप देखें वीडियो भाग एक वीडियो को लाइक और सेर जरूर करें धन्यवाद सभी किसान वैपारी और आड़ती भाईयों को राम राम भाईयो फल वैस सब्जियों के ताजा भाव की जानकारी के लिए आप हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बैट आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी हर वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सकें